C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। दूसरा पाठ, लंबा और छोटा, पृष्ठ तेरह। कितनी दूर है बिंदु? यहाँ पर एक चित्र दिखाया गया है जिसमें दो बच्चे दिखाए गए हैं और साथ ही हिंदी वर्णमाला के अक्षर लिखे हैं। किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की दूरी का अंदाजा लगाओ। दूरी कितने Centimeter है? एक स्केल से इसे नाप कर देखो। क्या तुम्हारा अंदाजा सही था? कौन से दो बिंदु तुम्हें एक दूसरे से सबसे दूर लगते हैं? अपने उत्तर की जाँच करो। कौन से दो बिंदु एक दूसरे के सबसे Paas हैं? अपने उत्तर की जाँच करो। शिक्षकों के लिए निर्देश। बिंदुओं को सफेद कागज पर बनाकर बच्चे इस खेल को दो-दो करके खेल सकते हैं और बच्चे अपने साथियों से दूरी को बताने के लिए कह सकते हैं। इसको और आगे बढ़ाते हुए बच्चे फर्श पर खेलते हुए अधिक दूरी का अंदाजा लगा सकते हैं। इस पाठ में लगी किनारी का उपयोग भी स्केल के रूप में किया जाना चाहिए। पृष्ठ चौदह। कौन सी छोटी Rekha? अकबर एक प्रसिद्ध राजा था। उसके पास एक चतुर मंत्री था, बीरबल। एक बार अकबर ने बीरबल से एक मुश्किल सा सवाल किया। उसने जमीन पर एक Rekha खींच दी। राजा बोला, बीरबल, यहाँ एक Rekha है, इसे बिना मिटाए छोटा करो। बीरबल ने कहा, देखिए, आपकी Rekha छोटी हो गई। यहाँ पर बीरबल और अकबर का चित्र है। अकबर की बनाई Rekha भी बनी है और साथ ही उसके नीचे बीरबल अपनी Rekha बना रहा है। इस चित्र को देखो और समझाओ कि बीरबल ने अकबर की Rekha को कैसे छोटा किया। क्या तुम भी बीरबल जैसे चतुर बन सकते हो? उसकी Rekha को बिना मिटाए छोटा करो। सोचो, क्या कोई सबसे लंबी Rekha हो सकती है? अब तुम कोशिश करके देखो। इसके दाएँ हाथ को बाएँ हाथ से एक Centimeter लंबा बनाओ। यहाँ पर एक बच्चे को सीधा हाथ करके दिखाया गया है। इस कप से एक Centimeter छोटा कप बनाओ। यहाँ पर एक कप का चित्र है।
इस झाड़ू से आधी लंबाई की एक झाड़ू बनाओ। यहाँ पर एक झाड़ू का चित्र है। इसके सिर के बाल से दुगना लंबा एक बाल और बनाओ। यहाँ पर एक चेहरे का चित्र है, जिसके सिर पर एक बाल दिखाई दे रहा है। पृष्ठ पंद्रह। तुम कितने लंबे हो गए हो? क्या तुम्हें याद है कि कक्षा तीन में तुमने अपनी लंबाई नापी थी? क्या तुम्हें लगता है कि तुम लंबे हो गए हो? कितने लंबे? रिक्त स्थान Centimeter. क्या तुम्हारे मित्र भी लंबे हो गए हैं? पता करो और नीचे दी गई तालिका को पूरा करो। यहाँ पर एक तालिका दी गई है, जिसके चार भाग हैं। पहले में लिखा है, मित्र का नाम, दूसरे में पिछले वर्ष की लंबाई, Centimeter, तीसरे में इस वर्ष की लंबाई, Centimeter, और चौथे में लिखा है, पहले से कितने Centimeter बढ़ गए हैं। अब यहाँ दी गई तालिका में तुम अपने मित्रों का नाम लिखो और उनके पिछले वर्ष की लंबाई और इस वर्ष की लंबाई के साथ यह भी लिखो कि वो पहले से कितने Centimeter बढ़ गए हैं। यहाँ पर सबसे नीचे बाईं तरफ़ एक बच्चे का चित्र बना है और दाईं तरफ़ एक छोटी लड़की का चित्र है। झुम्पा ने एक बार विश्व के बहुत लंबे व्यक्तियों की सूची को पढ़ा। उनमें से एक दो सौ बहत्तर Centimeter लंबा था। यह झुम्पा की लंबाई से दो गुना था। झुम्पा कितनी लंबी है? रिक्त स्थान Centimeter. झुम्पा ने कहा, अरे, इसकी लंबाई मेरी लंबाई से एकदम दुगनी है। सोचो, क्या यह व्यक्ति बिना झुके तुम्हारी कक्षा के दरवाजे से गुजर सकता है? अगर यह सीधा खड़ा हो जाए तो क्या इसका सिर तुम्हारे घर की छत से टकराएगा? परिवार में कौन है लंबा, कौन है छोटा? तुम्हारे परिवार में सबसे लंबा कौन है? तुम्हारे परिवार में सबसे छोटा कौन है? रिक्त स्थान। उन दोनों की लंबाई में कितना अंतर है? रिक्त स्थान। पृष्ठ सोलह। अंतःविद्यालय खेल प्रतियोगिता। दौड़। ये लड़कियों की सौ Meter की दौड़ है। अरुंधति समाप्ति Rekha के निकट है। वो उससे लगभग छह Meter दूर है। उसके पीछे रेहाना है। कोंकणा और उमा रेहाना से पीछे दौड़ रही हैं। चित्र को देखो।
नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर देने के लिए इन दूरियों में से चुनो। तीन Meter, छह Meter, दस Meter और पंद्रह Meter. इस पृष्ठ पर अंतःविद्यालय खेल प्रतियोगिता का चित्र है, जिसमें सबसे आगे अरुंधति को दिखाया गया है, जो समाप्ति Rekha से केवल छह Meter की दूरी पर है। उसके पीछे रेहाना दौड़ती दिखाई दे रही है और उन दोनों के पीछे कोंकणा और उमा दिखाई दे रही हैं। क, रेहाना अरुंधति से कितनी दूर है? रिक्त स्थान Meter. ख, कोंकणा और उमा से रेहाना कितनी आगे है? रिक्त स्थान Meter. ग, कोंकणा और उमा समाप्ति Rekha से कितनी दूर हैं? रिक्त स्थान Meter. क्या तुमने 1500 Meter या 3000 Meter की दौड़ के बारे में सुना है? क्या तुम्हें याद है कि 1000 Meter में एक Kilometer होता है और 500 Meter आधा Kilometer होता है? इसलिए तुम कह सकते हो कि 1500 Meter की दौड़ के लिए रिक्त स्थान Kilometer दौड़ना पड़ेगा। 3000 Meter की दौड़ के लिए रिक्त स्थान Kilometer दौड़ना पड़ेगा। पृष्ठ सत्रह। क्या तुमने मैराथन दौड़ के बारे में सुना है, जिसमें लोगों को लगभग 40 Kilometer दौड़ना पड़ता है? लोग मैराथन दौड़ के लिए सड़क पर ही दौड़ते हैं, क्योंकि स्टेडियम में दौड़ने का रास्ता 400 Meter ही होता है। स्टेडियम के 10 चक्कर बराबर रिक्त स्थान Kilometer. इसलिए अगर तुम्हें मैराथन स्टेडियम में ही पूरी करनी हो तो स्टेडियम के रिक्त स्थान चक्कर लगाने पड़ेंगे। लंबी कूद। यह लड़कों की लंबी कूद है। यहाँ पर एक चित्र है जिसमें बच्चों को कूदते हुए दिखाया गया है। धानु की तीन Meter चालीस Centimeter की सबसे लंबी कूद है। गुरजीत दूसरे नंबर पर है। उसकी कूद धानु से 20 Centimeter कम है। गोपी तीसरा रहा। उसकी कूद गुरजीत की कूद से केवल पाँच Centimeter कम है। अब तुम स्वयं बताओ, गुरजीत और गोपी की कूद कितनी लंबी थी? रिक्त स्थान। कोशिश करके देखो कि तुम कितना लंबा कूद सकते हो। तुम एक गेंद को कितनी दूर तक फेंक सकते हो? रिक्त स्थान, Meter. फुटबॉल या वॉलीबॉल जैसी कोई एक बड़ी बॉल लो। देखो कि तुम उसे कितनी दूर तक उछाल सकते हो। रिक्त स्थान। पृष्ठ 18। नीचे कुछ खेलों के लिए भारतीय कीर्तिमान और विश्व कीर्तिमान दिए गए हैं।
यहाँ पर एक तालिका है, जिसके तीन हिस्से हैं। पहले हिस्से में लिखा है खेल, दूसरे हिस्से में विश्व कीर्तिमान और तीसरे में भारतीय कीर्तिमान लिखा हुआ है। खेल, ऊँची कूद पुरुष, विश्व कीर्तिमान जेवियर एस, दो Meter पैंतालीस Centimeter, भारतीय कीर्तिमान चंद्रपाल, दो Meter सत्रह Centimeter. खेल, लंबी कूद पुरुष, विश्व कीर्तिमान माइक पी, आठ Meter पचानवे Centimeter, भारतीय कीर्तिमान अमृतपाल, आठ Meter आठ Centimeter. खेल, ऊँची कूद महिला, विश्व कीर्तिमान स्तेफका के, दो Meter नौ Centimeter, भारतीय कीर्तिमान बॉबी ए, एक Meter इक्यानवे Centimeter. खेल, लंबी कूद महिला, विश्व कीर्तिमान गालीना सी, सात Meter बावन Centimeter और भारतीय कीर्तिमान अंजू जॉर्ज, छह Meter तिरासी Centimeter. दी गई तालिका से पता करो। एक, चंद्रपाल को ऊँची कूद के विश्व कीर्तिमान के बराबर आने के लिए कितने Centimeter और कूदना पड़ेगा? दो, बॉबी ए को दो Meter के लिए कितने Centimeter और कूदना पड़ेगा? याद रहे कि एक Meter बराबर सौ Centimeter, आधा Meter बराबर रिक्त स्थान। तीन, गालीना की लंबी कूद लगभग क सात Meter है, ख साढ़े सात Meter है और ग आठ Meter है। चार, महिलाओं का विश्व कीर्तिमान देखो। सबसे लंबी कूद और सबसे ऊँची कूद में कितना अंतर है? रिक्त स्थान। पाँच, यदि माइक पी रिक्त स्थान Centimeter अधिक कूदता तो उसकी कूद पूरे नौ Meter होती। छह, किसकी ऊँची कूद ढाई Meter के बहुत नज़दीक है? क, स्तेफका के, ख, चंद्रपाल, ग, जेवियर एस और घ, बॉबी ए। रिक्त स्थान। पृष्ठ 19। दौड़ने की कसरत। डॉक्टर ने देवी प्रसाद को स्वस्थ रहने के लिए प्रतिदिन दो Kilometer दौड़ने को कहा। उसने इस खेत का एक चक्कर लगाया। वो कितनी दूर दौड़ा? यहाँ पर एक वर्गाकार खेत का चित्र है, जिसकी प्रत्येक भुजा की Lambaai 500 Meter है।
यह खेत उसके घर से बहुत दूर था, इसलिए उसने अपने घर के पास एक बगीचे को चुना। बगीचे की परिधि लगभग 400 Meter लंबी थी। यहाँ पर एक गोलाकार बगीचे का चित्र है, जिसकी परिधि 400 Meter है। देवी प्रसाद को दो Kilometer दौड़ पूरा करने के लिए बगीचे के कितने चक्कर लगाने पड़ेंगे? एक दिन बहुत अच्छा मौसम था और ठंडी हवा बह रही थी। उसको इतना अच्छा लगा कि वो तब तक दौड़ता रहा जब तक कि वो आठ चक्कर लगाने के बाद थक नहीं गया। उस दिन वो रिक्त स्थान Kilometer और रिक्त स्थान Meter दौड़ा। कितने कमरे ऊँचा? यहाँ पर कुतुब मीनार का एक चित्र बना है। कुतुब मीनार बहत्तर Meter ऊँची है। तुम्हारी कक्षा का कमरा लगभग कितने Meter ऊँचा है? अंदाज़ा लगाओ कि कितने कमरे एक के ऊपर एक लगाकर कुतुब मीनार जितने ऊँचे होंगे। रिक्त स्थान। बताओ कि तुमने ये अंदाज़ा कैसे लगाया? पृष्ठ बीस। कोझिकोड से थैलसरी तक। सुबोध इस स्थान से 24 Kilometer दूर कोझिकोड जा रहा है। मंजनी इस स्थान से 46 Kilometer दूर विपरीत दिशा में थैलसरी जा रही है। कोझिकोड थैलसरी से कितनी दूरी पर है? रिक्त स्थान। यहाँ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें सुबोध और मंजनी को दिखाया गया है। साथ ही उन दोनों को विपरीत दिशा में जाते हुए दिखाया गया है। तुम्हारे घर से स्कूल कितनी दूर है? मोमन बहुत दूर से स्कूल आता है। पहले वो तालाब तक 400 Meter की दूरी तय करता है, फिर वो चप्पलें हाथ में लेकर 150 Meter चौड़े ताल को चलकर पार करता है। उसके बाद वो 350 Meter चौड़े खेत को दौड़कर पार करता है। अंत में वो स्कूल पहुँचने के लिए 40 Meter चौड़ी सड़क को ध्यान से पार करता है। यहाँ पर एक स्कूल का चित्र, एक ताल का चित्र, एक सड़क का चित्र और साथ ही मोमन और उसके स्कूल का चित्र बना है। स्कूल पहुँचने के लिए मोमन को प्रतिदिन कितना चलना पड़ता है? रिक्त स्थान। क्या ये एक Kilometer से अधिक है? रिक्त स्थान। पृष्ठ 21। पता लगाओ कि तुम्हारे दोस्त स्कूल से कितनी दूर रहते हैं और नीचे दी गई तालिका को पूरा करो। दूरी को Meter या Kilometer में लिखो। यहाँ पर एक तालिका बनी है जिसके दो भाग हैं। पहले में लिखा है दोस्त और दूसरे में घर से स्कूल तक की दूरी। इस तालिका को तुमने स्वयं पूरा करना है।
तुम सब में से कौन स्कूल के सबसे Paas रहता है? रिक्त स्थान। कौन स्कूल में सबसे दूर रहता है? रिक्त स्थान। कितने बच्चे स्कूल से एक Kilometer से भी कम दूरी पर रहते हैं? रिक्त स्थान। क्या कोई ऐसा भी है जो पाँच Kilometer से भी Zyada की दूरी पर रहता है? वो स्कूल किस प्रकार आता है? रिक्त स्थान। इन सभी प्रश्नों के उत्तर तुम इस तालिका को देखकर पूरा करो। अनुमान लगाओ और पता करो। एक एक रील में कितना लंबा धागा होता है? रिक्त स्थान। दो, पतंग की चरखी में कितना लंबा धागा होता है? क्या वो एक Kilometer से भी Zyada लंबा होता है? रिक्त स्थान। तीन, अगर एक ही धागे से रुमाल बनाया जाए तो इसमें कितना लंबा धागा लगेगा? रिक्त स्थान। शिक्षकों के लिए निर्देश, बच्चों को एक Kilometer की सैर पर ले जाएँ, जिससे कि उन्हें एक Kilometer की दूरी का अनुमान हो। यह अच्छा रहेगा कि यदि रास्ता बिल्कुल सीधा हो। पृष्ठ 22। काश ऐसा हो पाता। यहाँ पर एक चित्र बना है जिसमें हवाई जहाज़, एक पक्षी और एक घर का चित्र है। साथ में एक बच्चे को पतंग के साथ दर्शाया गया है। यहाँ पर एक कविता भी लिखी है जो इस प्रकार है। काश मैं एक पतंग होता ताकि मैं ऊपर उठ पाता, इस इमारत से भी ऊपर। काश मैं एक चिड़िया होता ताकि मैं उड़ पाता, इस पतंग से भी ऊपर। काश मैं एक बादल होता ताकि मैं चल पाता, इन चिड़ियों से भी ऊपर। काश मैं एक हवाई जहाज़ होता ताकि मैं बहुत ऊपर उठ पाता, बादलों और पहाड़ों से भी ऊपर। इस चित्र में एक बच्चे को पतंग उड़ाते हुए भी दिखाया गया है। पता लगाओ। एक, तुमने सबसे ऊँची इमारत कौन सी देखी है? वो कितने कमरे ऊँची है? रिक्त स्थान। दो, एक पतंग कितनी ऊपर जा सकती है? क्या वो कुतुब मीनार से भी ऊपर जा सकती है? रिक्त स्थान। तीन, एक हवाई जहाज़ कितना ऊँचा उड़ सकता है? क्या वो माउंट एवरेस्ट से भी ऊँचा उड़ सकता है, जिसकी ऊंचाई लगभग नौ Kilometer है? और चार, क्या तुमने कभी बादलों को अपने से नीचे देखा है? रिक्त स्थान।
शिक्षकों के लिए निर्देश। बहुत अच्छा रहेगा यदि बच्चों के अनुभवों की चर्चा की जाए, विशेष रूप से जब वो बादलों और उनकी ऊंचाई की बातें कर रहे हों। तो संबंधित ऊंचाई का अनुभव मन से करें और लंबी दूरियों का अनुमान लगाना शुरू करें। इसी के साथ दूसरा पाठ लंबा और छोटा यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा। तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह। ध्वनियांकन विकास सांगवान। निर्माण सहयोग रुचि शर्मा। निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी। तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.